नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study for UPSC PCS channel में स्वागत है। आज 21 मई है, 21 मई 2023 ईस्वी, और आज का जो न्यूज़पेपर है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। जो इम्पोर्टेंट टॉपिक होंगे उससे उससे रिलेटेड थोड़ा सा डिटेल में मैं बता दूंगा, और जो लेस इंपॉर्टेंट होंगे उसके फैक्ट को पढ़कर हम लोग आगे बढ़ जाएंगे। कैसे तैयार करना होता है करंट अफेयर को, जो टॉपिक मैं यहाँ पर डिस्कस करता हूँ, जैसे मान लीजिए आज जैसे मैं जी सेवन डिस्कस कर दूंगा, क्योंकि बहुत दिनों से चर्चा में आ रहा है इस हफ्ते, एक दिन था कि डिस्कस कर देंगे जब बैठक हो जाएगा, तो आज हम लोग जी सेवन डिस्कस करेंगे। आपको आइडिया लग जाएगा कि जी सेवन क्या होता है। उसके बाद आप क्या करेंगे, जो मंथली मैगजीन आप पढ़ेंगे तो उसमें से आपका क्या होगा, उसका डीप में अध्ययन हो जाएगा आपका। और डीप में थोड़ा सा पढ़िएगा, थोड़ा सा डिटेल में जाके पढ़िएगा, क्योंकि बीपीएससी है जो मेंस में थोड़ा सा डिटेल में घुस रही है हर टॉपिक के, वो बेसिक को छोड़कर डिटेल में जा रही है। अगर आप पीटी में भी देखेंगे तो साइंस वगैरह के जो सवाल आए हैं वो काफ़ी डिटेल सवाल है और काफ़ी ज़्यादा डीप जाकर उन्होंने पूछा हुआ है। तो किसी भी टॉपिक को पढ़ें तो उसका थोड़ा सा डिटेल और डीप में जाकर पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। पहला न्यूज़ से शुरू करते हैं आज हम लोग। पहला क्या है कि यूक्रेन संकट के समाधान के लिए हर कोशिश करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी हैं और ये रूस के राष्ट्रपति हैं, यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं जेलेंस्की। इन दोनों की मुलाकात हुई है कहाँ पर, हिरोशिमा में। ओके, ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। यूक्रेन और जो रूस का युद्ध चल रहा है फरवरी 2022 ईस्वी से, उसके बाद पहली मुलाकात है। फ़ोन पर बहुत बार बातचीत हुई थी, लेकिन मुलाकात पहली बार है। ओके, अब पढ़ते हैं इसमें क्या सब है कि जेलेंस्की ने क्षेत्रीय अखंडता के संप्रभुता के समर्थन के लिए भारत को धन्यवाद किया है। ठीक है, ये हमारे काम की चीज़ नहीं है, उन्होंने धन्यवाद बोला। हमारे काम की चीज़ क्या है, मुख्य रूप से हिरोशिमा, जापान की थोड़ी सी ज्योग्राफी, उसके बाद जी सेवन के बारे में हम लोग डिटेल में जानेंगे, क्योंकि जी सेवन की बैठक में ही हिस्सा लेने के लिए हमारे प्रधानमंत्री जी कहाँ पर गए हैं, तो वो गए हैं रूस के शहर, जापान के शहर हिरोशिमा में गए हैं। ओके, देखते हैं जापान की थोड़ी सी ज्योग्राफी को। क्या है जापान की ज्योग्राफी? प्रशांत महासागर में, प्रशांत महासागर के उत्तर पश्चिम के इलाकों में जापान देश है। देखिए इसके अगल बगल के सी देखिएगा ध्यान से, यहाँ से सवाल पूछ सकता है। Sea of Japan, East Sea भी कहा जाता है इसको। पैसिफिक ओशियन है इस तरफ। दक्षिण में देखेंगे तो क्या है, ईस्ट चाइना सी है। यहाँ पर अगर देखेंगे दक्षिण पूरब में तो फिलीपींस सागर है इसके, और इसके उत्तर में कौन सा है, सी ऑफ ओखोस्टक है, ओखोस्टक सागर जिसको कहते हैं। ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। जापान के द्वीपों के बारे में कई बार पूछ लेता है कि इसको सीक्वेंस में लगाइए उत्तर से दक्षिण, या तो ये पूछ लेगा कि सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। हम ये भी देखेंगे कि हिरोशिमा किस द्वीप पर है। हिरोशिमा और नागासाकी का नाम तो आपने सुना ही होगा। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ था, यहाँ पर एटम बॉम्ब गिराया गया था अमेरिका के द्वारा। तो देखिए जापान का जो ये द्वीप है ऊपर वाला, इसको कहा जाता है होकाइडो, इसका नाम है होकाइडो द्वीप। ये जो पूरा द्वीप है इसका क्या नाम है, इसका नाम है होन्सू। इसको इसी तरह से लिख कर रखना है, होकाइडो, होन्सू। उसके बाद से देखिए क्या है, सिकोकू, सिकोकू। उसके बाद से है क्यूसू।
इसको इसी तरह से ऊपर से नीचे लगा कर रख लेना है। सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो होन्शू द्वीप सबसे बड़ा है, उससे छोटा है होकाइडो, उससे छोटा है आपका क्यूशू और सबसे छोटा है शिकोकू द्वीप। ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। जापान की राजधानी टोक्यो किस द्वीप पर है? तो ये होन्शू द्वीप पर है, यहाँ पर देख सकते हैं टोक्यो। जापान के जो बड़े शहर हैं जैसे ओसाका और टोक्यो, हिरोशिमा, ये सभी किस पर हैं? तो ये होन्शू द्वीप पर हैं। और जापान की एक बड़ी समस्या है कि उसकी जनसंख्या जो है वो बहुत ही ज़्यादा केंद्रित हो गई है दो तीन शहरों में ही। जैसे टोक्यो की आबादी हद से ज़्यादा है, ओसाका की आबादी हद से ज़्यादा है और इन सब शहरों की भी आबादी ज़्यादा है जो होन्शू द्वीप पर स्थित है। बाकी जापान के इलाकों में आबादी तुलनात्मक रूप से कम है। जापान दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकॉनमी है, आबादी बहुत ही नीचे है, यहाँ पर बूढ़े लोगों की आबादी बहुत ही ज़्यादा है, यानी कि डिपेंडेंट जो पॉपुलेशन है उसकी आबादी बहुत ही ज़्यादा है। लेकिन अपनी टेक्नोलॉजी और अपनी जो उद्यमशीलता की क्षमता है उसके बदौलत दुनिया में तीसरे नंबर की सबसे बड़ी इकॉनमी है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। इकॉनमी का कंपेयर कैसे करते हैं? वैसे तो हम भी पाँचवें नंबर की दुनिया की सबसे बड़ी इकॉनमी है, लेकिन एक बार को सोचिए ज़रा, मैं जो सोचने आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ उसके आधार पर। अमेरिका की आबादी कितनी? लगभग में तैंतीस करोड़। चीन की आबादी कितनी? एक सौ चालीस करोड़। भारत की आबादी कितनी? एक सौ बयालीस करोड़। जापान की आबादी सात करोड़ के आसपास है। 140 करोड़ जो अपनी आबादी 142 करोड़ जो अपनी आबादी है इंडिया की, ये टोटल मिलाकर कितना रुपये कमाते हैं? तो लगभग में तीन सौ रुपये कमाते हैं। तीन डॉलर ट्रिलियन डॉलर की अपनी इकॉनमी है, इसलिए मैं कह रहा हूँ। जापान के तैंतीस करोड़, अमेरिका के तैंतीस करोड़ लोग मिलकर कितना कमाते हैं? लगभग में दो हज़ार रुपये कमाते हैं। चीन के 140 करोड़ लोग मिलकर कितना कमाते हैं? लगभग में बारह सौ लोग रुपये कमाते हैं। मैं पूरी आबादी के कंपेयर बता रहा हूँ। जापान के सात करोड़ लोग मिलकर लगभग में ग्यारह सौ रुपये कमाते हैं और हम 142 करोड़ लोग मिलकर लगभग में तीन सौ रुपये कमाते हैं। अब आपको अंदाज़ा लग गया कि जो इकोनॉमी का कंपेयर रियलिस्टिक अगर किया जाए अप्रोच पर तो किस प्रकार से किया जाता है। यानी कि क्या है, अमेरिका के तैंतीस लोग में ही इतनी ज़्यादा क्षमता है कि वो दो हज़ार रुपये कमा लेते हैं। हमारे एक सौ बयालीस लोगों में इतनी कम क्षमता है कि अभी भी हम तीन सौ रुपये ही कमा पाते हैं। दरअसल में इकोनॉमी का कंपेयर ऐसे ही किया जाता है। तो आपको क्या करने की ज़रूरत है, भारत को क्या करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा सोचिएगा, बताइए मुझे भारत को क्या करने की ज़रूरत है। अपनी जो आबादी है उसको स्किल्ड बनाना पड़ेगा हमें, आबादी जो है उसकी आय को बढ़ाना पड़ेगा, नौकरी प्रोवाइड करानी पड़ेगी, जबकि भारत में युवा आबादी बहुत ही ज़्यादा है। और क्या होगा, हमें रिसर्च और डेवलपमेंट पर थोड़ा सा खर्चा करना पड़ेगा। इकोनॉमी का कंपेयर करना सीख पा रहे हैं आप, इसी तरीके से किया जाता है। एक होता है परचेजिंग पावर के पैरिटी के आधार पर इकोनॉमी का कंपेयर, कि भाई आपके देश में अगर मैं हज़ार रुपये लेकर गया हूँ तो अमेरिका में हज़ार रुपये में कितने सामान खरीद सकता हूँ, भारत में मैं हज़ार रुपये में कितने सामान खरीद सकता हूँ और चीन में मैं हज़ार रुपये लेकर कितने सामान खरीद सकता हूँ इस मामले में। तो आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि वैसे तो हमारी दुनिया इकॉनमी पाँचवें नंबर पर है, लेकिन परचेजिंग पावर पैरिटी मतलब खरीदने की क्षमता के आधार पर भारत की इकॉनमी दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकॉनमी है। पहले नंबर पर इसमें चीन की इकॉनमी आती है परचेजिंग पावर पैरिटी में, दूसरे पर यूनाइटेड स्टेट की आती है अमेरिका की, तीसरे नंबर पर भारत की इकॉनमी आती है। ये यूपीएससी सवाल पूछ चुका है, परचेजिंग पावर पैरिटी के आधार पर हमारी इकॉनमी किस रैंक पर आती है, इसका ध्यान रखिएगा। और ये आपसे फैक्ट्स के रूप में भी पूछा जा सकता है, इकोनॉमिक्स में भी आप इसको उपयोग कर सकते हैं अपने आंसर राइटिंग में। ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। अब जी सेवन के बारे में भी थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं आज, क्योंकि बहुत दिनों से चर्चा में है। सात देशों का समूह है। पहले ये जी एट हुआ करता था, जी एट हुआ करता था, लेकिन जब से रूस ने 2014 में, आई थिंक हाँ 2014 ही है, जब रूस ने क्या किया, क्रीमिया पर अधिकार कर लिया। क्रीमिया कहाँ है? यूक्रेन के दक्षिण में एक प्रायद्वीप है। प्रायद्वीप मतलब काला सागर के उत्तर में यूक्रेन के दक्षिण में एक छोटा सा प्रायद्वीप है, जिसको यूक्रेन अपना हिस्सा कहता था, लेकिन विवादित क्षेत्र था। जैसे अपना पीओके है ना, उसी तरह का वो क्रीमिया का क्षेत्र था, जिस पर क्या किया रूस ने 2014 में अपनी सेना को भेजकर यहाँ पर कब्जा कर लिया। तो यूरोप के देशों ने इसका विरोध किया और जी सेवन में चूँकि यूरोप और अमेरिका का प्रतिनिधित्व है ज़्यादा, उसमें दबदबा है उनका, तो इससे रूस को बाहर कर दिया गया। ये चीज़ क्लियर हो गया। तो पहले जी एट नाम था, अब क्या नाम हो गया इसका? G seven, group of seven, सात देश हैं। एशिया का एक ही देश शामिल है इसमें, वो कौन सा देश है? वो है आपका जापान। ओके, ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। सात डेवलप्ड कंट्रीज़ का मुख्य रूप से ग्रुप है ये। सात देशों के समूह के जलवायु और ऊर्जा मंत्री दूतों ने वर्ष 2035 तक कार्बन मुक्त विद्युत उत्पादन सुनिश्चित करने के लिए कोयले के चरणबद्ध समाप्ति को लेकर प्रतिबद्धता की है। उसके बाद से क्या है, मई 2023 में हिरोशिमा में आयोजित जी सेवन शिखर सम्मेलन से पहले यह समझौता साप्पोरो जापान में किया गया है। ये पहले का थोड़ा सा कंटेंट मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी का जो समझौता हुआ है वो मुख्य रूप से रूस और चीन को कोसने पर आधारित था। ये पहले का समझौता है जो आपके लिए ज़्यादा काम है। क्या किया है ग्रुप सेवन के देशों ने, ऊर्जा मंत्रियों की इनकी बैठक हुई थी जिसमें इन्होंने बोला कि मुक्त विद्युत उत्पादन सुनिश्चित करने के लिए कोयले की चरणबद्ध समाप्ति फेज आउट की दिशा में हम लोग काम करेंगे। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के संदर्भ में भारत को शिखर सम्मेलन में अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया। चूँकि भारत के पास इस बार जी ट्वेंटी की अध्यक्षता है, इसलिए जी सेवन की जब बैठक हुई है तो जापान के द्वारा भारत को अतिथि के तौर पर आमंत्रित किया गया था। और अतिथि के तौर पर जब आपको आमंत्रित किया जाता है तो आपका जाना अनिवार्य हो जाता है लगभग में। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब हम जी सेवन जैसे देश, जी सेवन जैसे देश या क्वाड जैसे देशों में अपनी प्राथमिकता को बढ़ाते हैं तो रूस से हमारी जो मित्रता है उस पर थोड़ी सी आँच आती है, क्योंकि जी सेवन के दोस्त देशों ने भर भर कर कोसा है किसको, रूस और चीन को। इसको लेकर थोड़ा सा बैलेंस होकर आंसर लिखिएगा। क्या भारत को जी सेवन का सदस्य बन जाना चाहिए, आपसे ये सवाल पूछा जाएगा तो आप क्या बोलेंगे कि नहीं, नहीं, अभी के परिप्रेक्ष्य में नहीं बनना चाहिए, आगे का नहीं पता है, लेकिन अभी के परिप्रेक्ष्य में बनने पर उसके पक्ष में क्या पॉइंट हो सकते हैं और विपक्ष में क्या पॉइंट हो, हो सकते हैं, इसको लिखकर आप आगे बढ़ सकते हैं। और अंत में आप क्या बताएंगे कि हमारी पैंसठ परसेंट आज भी सैन्य ज़रूरत कहाँ से पूरी होती है? रूस से पूरी होती है। यूएन में किसी मुद्दे पर वीटो करना होता है तो हम रूस के पास जाते हैं। बहुत बार उसने आ, हमारे पास्ट में भी बहुत बार वीटो करके कश्मीर जैसे मुद्दों को यूनाइटेड नेशन के सामने उठने से रोका है। इस कारण से हमें जी सेवन जैसे देशों का जी सेवन जैसे ग्रुपों का सदस्य बनने से बचना चाहिए। अपनी नाम की पॉलिसी नॉन अलाइंड मूवमेंट जो है कि हम किसी भी दल का सदस्य नहीं बनेंगे, किसी भी गुट का सदस्य नहीं बनेंगे, इसी पर आगे बढ़ना चाहिए। इसके साथ आप अपने आंसर को एंड कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, पता चलेगा कि हाँ विश्लेषण पावर इस स्टूडेंट की अच्छी है। अब थोड़ा सा देख लेते हैं आगे का क्या लिखा है इसमें। मौजूदा वैश्विक ऊर्जा संकट और आर्थिक समस्याओं को देखते हुए समझौते में वर्ष 2050 तक शून्य ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन हेतु स्वच्छ ऊर्जा को अपनाने में तेजी लाने का आह्वान किया गया है जी सेवन के देशों के द्वारा। जी सेवन देशों ने वर्ष 2030 तक, इसका ध्यान रखिएगा, ये आपसे पीटी में ही पूछ सकता है, जीएचजी का उत्सर्जन, ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन 43 परसेंट और 2035 तक 60 परसेंट कम करने का तत्काल आवश्यकता पर जोर दिया है। ओके, आईपीसीसी रिपोर्ट, आईपीसीसी क्या होता है? International panel on climate change की ए आर सिक्स की रिपोर्ट के अनुसार, जिसमें शताब्दी के अंत तक वैश्विक तापमान को पूर्व औद्योगिक स्तर, यानी कि पूर्व औद्योगिक स्तर मतलब क्या है, 1850 का जो हमारा स्तर था, 1850 से पहले का स्तर जो था, वहाँ तक लाने के लिए स्तर से 1.5 डिग्री सेल्सियस अधिक बढ़ने के रोकने की आवश्यकता को इंगित किया गया। आईपीसीसी में बोला गया है कि इस सदी का जो अंत होगा इक्कीस सौ ईस्वी आए, उससे पहले हमें पृथ्वी का जो तापमान धीरे धीरे बढ़ रहा है तो हमें उसको रोकना ही होगा। हमें उसको 1.5 डिग्री सी जो पूर्व औद्योगिक स्तर था उस पर हमें रोकना पड़ेगा। औद्योगिक क्रांति के बाद ही सारा खेल बिगड़ा है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। प्रतिभागी देशों ने अपतटीय प्लेटफॉर्म से सौ एक हज़ार गीगावाट सौर ऊर्जा और इन सब का लक्ष्य रखा है इन्होंने। उसके बाद से क्या है, इन्होंने बोला है कि इसमें पुष्टि की गई है कि जीवाश्म ईंधन सब्सिडी, पेट्रोल डीजल ये सब जीवाश्म ईंधन कहलाते हैं, पेरिस समझौतों के लक्ष्यों के साथ असंगत है और वर्ष 2025 तक अकुशल जीवाश्म ईंधन सब्सिडी को खत्म करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। कई सारे देश अपने अपने जो नागरिक हैं उनको सब्सिडी देते हैं पेट्रोल डीजल पर, ताकि उनको आसानी से उपलब्ध हो सकें। अब जब इन पर सब्सिडी कम किया जाएगा तो इनका कॉस्ट होगा क्या, बढ़ जाएगा। कॉस्ट बढ़ेगा तो लोग कहाँ पर भागेंगे, इलेक्ट्रिक जो व्हीकल होते हैं उसकी तरफ थोड़ा सा रुख करेंगे। उसके बाद से क्या है, अगला है कि अन्य देशों को उनके ऊर्जा संरक्षण संक्रमण और ऊर्जा दक्षता बढ़ाने में मदद करने के लिए अधिक सहायता दिए जाने के संबंध में U N F triple C United Nation Framework on Climate Change United Nation framework conference on climate change, इसी तरह से इसका कॉप की बैठक होती है। क्या कहते हैं इसको? आप जो पढ़ते हो ना कॉप, तो वही कॉप की बात हो रही है यहाँ पर, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़, इसका ध्यान रखिएगा। उन्नीस सौ बिरानवे के बाद जो पृथ्वी सम्मेलन हुआ है उसके बाद से शुरू हुआ है ये। प्रतिवर्ष 100 मिलियन बिलियन अमेरिकी डॉलर के योगदान की प्रतिबद्धता जताई है, परंतु विकसित देशों द्वारा किए जाने वाले वित्तीय योगदान में कमी आई है। अब ये क्या दे रहे हैं ये देखिए, जब इनको जब पृथ्वी सम्मेलन के बाद से चिंता शुरू हुआ कि भाई पृथ्वी का कुछ करना पड़ेगा, रियो डी जेनेरियो में हुआ था उन्नीस सौ बिरानवे में, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा संकट धीरे धीरे बढ़ रहा है, तो देखा गया कि कारण क्या है, तो कारण निकल के आई औद्योगिक क्रांति। अब औद्योगिक क्रांति विकासशील देशों में तो हुआ नहीं, भारत, चीन, इन सब देशों में तो हुआ नहीं। औद्योगिक क्रांति किन देशों में हुआ भाई? विकसित देशों में हुआ था। जो चीन, जो अमेरिका हो गया, जो ब्रिटेन हो गया, जो फ्रांस हो गया, इन्हीं सब देनों तो देशों ने तो औद्योगिक क्रांति किया, कोयला खोद खोद के उसको जलाया, पूरा दुनिया को प्रदूषित करके रख दिया, और इसका प्रभाव आज देखने को मिल रहा है। और फिर आप बोल रहे हो कि वातावरण प्रदूषित हो रहा है, जल जलवायु परिवर्तन हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन बहुत ही ज़्यादा हो गया, बर्फ पिघल रहा है, आओ सब लोग मिलकर काम करते। तो सब लोगों ने बोला सब लोग मिलकर काम क्यों करेंगे, आपने तबाह किया तो पहले आप आइए, आप पहले फंडिंग कीजिए विकासशील देशों को, क्योंकि आपने हम ही से लूट कर औद्योगिक क्रांति करके अपने खुद को विकसित बना लिया। अब जब हम विकास करने की होड़ में आगे बढ़ रहे हैं, भारत और चीन जैसे देश आगे बढ़ रहे हैं, विकासशील से विकसित होने की कोशिश कर रहे हैं, गाड़ियाँ ज़्यादा बिक रही है, उत्सर्जन ज़्यादा हो रहा है सी ओ टू वगैरह, तो आप बोल रहे हो कि पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है। तो ये तर्क जब हमने दिया तब इनको एक बात पर मानना पड़ा कि ठीक है, हमने जो गलतियाँ की उसके लिए हम ये करेंगे कि हम विकासशील देशों को, डेवलपमेंट डेवलपिंग कंट्रीज़ को हम पैसा देंगे। किस चीज़ के लिए पैसा देंगे कि आप जो ग्रीन एनर्जी होती है उसके उत्पादन को बढ़ाइए, उससे जुड़े हुए टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करेंगे हम लोग, और आपको मदद करेंगे साइंटिफिकली और आर्थिक रूप से, जिससे क्या होगा कि आपका उत्सर्जन कम होगा। ये चीज़ समझ में आ गया। इसी पर आधारित है ये 100 बिलियन डॉलर का जो इन्होंने फंडिंग की व्यवस्था वगैरह की है वो। ब्रिटेन और कनाडा द्वारा वर्ष 2023 तक, 2030 तक कोयले को चरणबद्ध रूप से समाप्त करने का प्रस्ताव किया गया है। ठीक है भाई, अब जी सेवन के बारे में जान लेते हैं। सात देशों का समूह है, एक अंतर सरकारी पैनल है, inter governmental panel. Inter governmental क्या होता है? एक गवर्नमेंट दूसरे गवर्नमेंट से बात करती है, जिसमें सात प्रमुख उन्नत अर्थव्यवस्थाएं Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom, संयुक्त राष्ट्र शामिल हैं। ओके, अगला क्या है? जी सेवन मूल रूप से जी एट था, लेकिन उसमें से रूस को हटा दिया गया। वर्ष 1975 में विश्व के सबसे उन्नत अर्थव्यवस्थाओं के नेतृत्व में एक अनौपचारिक मंच के रूप में स्थापित किया गया था। 1975 में इसको स्थापित किया गया था। उद्देश्य क्या है? जी सेवन का प्राथमिक उद्देश्य इसके सदस्य देशों के बीच आर्थिक विकास और स्थिरता को बढ़ावा देना है।
यह व्यापार, आर्थिक नीति, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा सहित पारंपरिक चिंताओं, मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक मंच के रूप में कार्य करता है। जलवायु परिवर्तन, गरीबी में कमी लाना, वैश्विक स्वास्थ्य जैसे मुद्दों पर सहयोग और समन्वय को बढ़ावा देता है जी सेवन। जी सेवन की स्थापना 1975 में हुई थी। कैसे क्या काम कर रहा है, हाल ही में इसने कार्बन उत्सर्जन को लेकर कुछ अपने लक्ष्य तय किए हैं, इन सब के बारे में हमने जान लिया। अभी बैठक कहाँ पर हो रहा है? जापान के हिरोशिमा शहर में इसकी बैठक हो रही है। उसके बाद से मैंने आपको जापान का भी ये पूरा ज्योग्राफी दिखा दिया। अब अगले न्यूज़ पर चलते हैं। कल से ही शोर मचा पड़ा है कि दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार के बीच में जो विवाद है उसको लेकर अब हम लोग चर्चा कर लेते हैं। थोड़ा सा ऊपर ले चलूँगा मैं, जिससे आपको मैं अच्छे से समझा सकूँ। दिल्ली गवर्नमेंट जो है 1991 में एक कानून के द्वारा एनसीटी ऑफ दिल्ली करके एक्ट बनाया गया था, जिसके बाद क्या हुआ, दिल्ली को विधानसभा क्षेत्र घोषित किया गया संशोधन संविधान में करके। और ये केंद्र शासित प्रदेश होने के बाद भी विधानसभा है इसके पास। जैसे पंडिचेरी है, उसके पास भी केंद्र शासित प्रदेश है वो, लेकिन उसके पास भी अपना विधानसभा है। जैसे आने वाले समय में जम्मू कश्मीर जो होगा, जम्मू कश्मीर नॉट लद्दाख, लद्दाख अलग होगा, जम्मू कश्मीर जो है वो विधानसभा युक्त केंद्र शासित प्रदेश हो सकता है, अभी हुआ नहीं है। जब तक हुआ नहीं है तब तक आप उसको ना माने कि हो गया है। ओके, हुआ क्या है, दिल्ली में जो शासन प्रशासन होता है वो उपराज्यपाल की मदद से राष्ट्रपति जी चलाते हैं, उपराज्यपाल की मदद से राष्ट्रपति जी चलाते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होते हैं, मुख्यमंत्री भी होते हैं, सीएम, क्योंकि विधानसभा वाला क्षेत्र है, ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। तो पिछले साल हाई कोर्ट का फैसला आया था, जिसमें हाई कोर्ट ने क्या बोला था कि दिल्ली के जो आईएएस अधिकारी वगैरह होंगे या जो भी अधिकारी होते हैं दिल्ली और अंडमान निकोबार केंद्र शासित प्रदेश वाले कैडर के अधिकारी होंगे, उनकी ट्रांसफ़र और उनकी पोस्टिंग से संबंधित सारे अधिकार किसके पास होंगे, केंद्र सरकार के पास होगा। ये हाई कोर्ट ने बोला था। इस मुद्दे को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया दिल्ली गवर्नमेंट ने, दिल्ली गवर्नमेंट ने, अरविंद केजरीवाल की गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज किया। सुप्रीम कोर्ट ने पिछले उन्नीस मई को, उन्नीस मई को फैसला दिया है। हाँ, मैं गलत नहीं हूँ, उन्नीस मई को ही फैसला दिया है या बारह मई को आसपास, उन्नीस मई को फैसला दिया कि दिल्ली में जो अधिकारियों की पोस्टिंग होगी और ट्रांसफ़र होगा वो सब करने का अधिकार किसका होगा, तो वो सब करने का अधिकार होगा दिल्ली के सरकार को। दिल्ली का सरकार यानी कि मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद जो है उसको होगा, उसी के सहयोग से यहाँ का राज्यपाल को भी काम करना पड़ेगा। ये चीज़ क्लियर हो गया। किसने फैसला दिया? सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है ये। अब आपको पता होगा कि संविधान में आर्टिकल 123 में अध्यादेश लाने की शक्ति किसको दिया गया है? राष्ट्रपति महोदय अध्यादेश ला सकते हैं। राष्ट्रपति महोदय ज़रूरत जब समझा जाए तो कार्यपालिका को आदेश दिया गया है कि आर्टिकल 123 के तहत अगर ऐसा कोई ज़रूरत पड़ जाता है, नितांत ज़रूरी काम पड़ जाता है, तो आप अध्यादेश ला सकते हैं। अध्यादेश अध्यादेश, अध्यादेश लाने की शक्ति सबसे पहली बार कब दिया गया था? तो 1861 के एक्ट अगर आप पढ़ेंगे ध्यान से तो वहाँ पर दिया गया था कैनिंग के समय में। वाइसराय भारत का बन गया था कैनिंग, और उसी के समय में अध्यादेश लाने की शक्ति को दिया गया था। अध्यादेश क्या होता है? राष्ट्रपति जो है वो एक आदेश के द्वारा कानून का निर्माण कर देते हैं और उस कानून की शक्ति उतनी ही होती है जितनी शक्ति किसी संसद से पास करने के बाद कानून की होती है, और वो कानून पारित हो गया है। अध्यादेश बनने के बाद राष्ट्रपति जी ने जब उसको कर दिया, भारत के गजट में प्रकाशित हो गया, यानी कि ये कानून लागू हो गया। ये चीज़ क्लियर हो गया। क्या अध्यादेश को आ, सुप्रीम कोर्ट को फिर से न्यायिक समीक्षा करने की शक्ति है? बिल्कुल है, सुप्रीम कोर्ट के पास न्यायिक समीक्षा करने की शक्ति है इसकी। लेकिन यहाँ पर मामला थोड़ा सा अलग है। अभी मैंने आपको क्या बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि दिल्ली में जो अधिकारियों की पोस्टिंग होगी और दिल्ली में जो अधिकारियों की, क्या बोला मैंने, दिल्ली में अधिकारियों की पोस्टिंग और ट्रांसफ़र संबंधी अधिकार किसके पास होंगे? तो दिल्ली गवर्नमेंट के पास होंगे, मुख्यमंत्री सहित मंत्रिपरिषद के सहयोग से राज्यपाल के पास होंगे। यानी कि मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद जो अपना सुझाव देंगे राज्यपाल को, राज्यपाल को उसी के अनुरूप काम करना पड़ेगा। ये फैसला किसने दिया? सुप्रीम कोर्ट ने। अब आपको पता है कि भारत में सिस्टम क्या है। भारत में सिस्टम है कि भारत में ना तो सुप्रीम कोर्ट उच्च है, ना तो संसद उच्च है। अपने देश में कौन उच्च है? संविधान उच्च है। सुप्रीम कोर्ट ने कोई फैसला दिया है, केंद्र सरकार इसको दो तिहाई बहुमत से, दो बट्टा तीन बहुमत से पलट सकती है। और केंद्र सरकार ने अगर कोई कानून या एक्ट बनाया है संसद के थ्रू, तो सुप्रीम कोर्ट उसका न्यायिक समीक्षा करके उसको अगर कानून गलत है तो उसको रद्द घोषित कर सकती है। इसी तरह का प्रावधान बनाया गया अपने संविधान में। ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले को दो बट्टा तीन से कौन पलट सकती है? संसद पलट सकती है। और संसद के द्वारा कोई एक्ट अगर पारित किया गया तो उसको समीक्षा करने का अधिकार किसको दिया गया है? तो सुप्रीम कोर्ट को दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने जो शासन का आदेश दिया था कि भाई दिल्ली का सारा कुछ किसके पास होगा, तो दिल्ली गवर्नमेंट के पास होगा। केंद्र सरकार ने अध्यादेश लाकर उसी फैसले को पलट दिया है। अब आपको पूरा पूरा क्लियर हो गया, उसी फैसले को पटल पलटा है। और अध्यादेश की एक खासियत और होती है कि ये तभी लाया जा सकता है जब संसद का कोई भी सदन अभी काम नहीं कर रहा हो। मान लीजिए लोकसभा काम कर रहा होता या राज्यसभा काम कर रहा होता, तब इसको अध्यादेश को नहीं लाया जा सकता। अध्यादेश को लाने के बाद इसकी एक और खासियत होती है कि जब इसका सदन शुरू हो जाएगा, सदन जब चलना काम करना शुरू हो जाएगा, लोकसभा विधानसभा अगले सत्र में, इसको छः सप्ताह के भीतर दोनों सदन से पास होना करवाना अनिवार्य होगा, नहीं तो ये रद्द हो जाएगा, अध्यादेश समाप्त हो जाएगा, ये अध्यादेश शून्य हो जाएगा। सारा राम कहानी पता चल गया क्या है क्या नहीं। अध्यादेश जारी करने की शक्ति किसको है? राष्ट्रपति महोदय के हो। कब से दिया गया है? 1861 से दिया गया है। Lord viceroy Canning, viceroy Canning थे उस समय, 1861 के एक्ट के द्वारा अध्यादेश जारी करने की शक्ति को दिया गया था। अपने संविधान का आर्टिकल 123 में वर्णित है अध्यादेश की शक्ति, ये भी क्लियर हो गया होगा। और अध्यादेश की द्वारा जो बनाए गए कानून होते हैं उसकी समीक्षा कौन कर सकता है? सुप्रीम कोर्ट कर सकता है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले को संसद दो बट्टा तीन बहुमत से पलट सकता है। तो आपसे ये पूछा जाएगा कि अपने देश में किसकी सर्वोच्चता है? सुप्रीम कोर्ट की सर्वोच्चता है कि संसद की सर्वोच्चता है? तो अपने देश में इन दोनों में से किसी की भी सर्वोच्चता नहीं है। अपने देश में कौन सर्वोच्च है? भारत का संविधान, क्योंकि संविधान ने ही दोनों के ये शक्तियाँ दी हैं। ये सारा कुछ ध्यान में रहेगा। अब आपको दिल्ली वाला जो फैसला है उस पर ले चलता हूँ और उसके बारे में थोड़ा सा फैक्ट बता देता हूँ, जिससे आपसे फैक्ट अगर पूछा जाए तो आपको क्लियर रहेगा। अब अध्यादेश के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं क्या है क्या नहीं। दरअसल केंद्र सरकार शुक्रवार देर शाम अध्यादेश लाई है। सरल शब्दों में कहते हैं अधिकारियों का ट्रांसफर पोस्टिंग से जुड़ा आखिरी फैसला लेने का हक उपराज्यपाल को वापस फिर से दे दिया गया है। सरकार राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली संशोधन अध्यादेश 2023 लेकर आई है। संशोधन अध्यादेश लेकर ही आ गई है केंद्र सरकार, तो बिल्कुल आक्रामक मोड में है। इसके तहत दिल्ली में सेवा में रहे दानिश्क कैडर। दानिश्क कैडर क्या होता है? यूपीएससी के एग्जाम अगर आप पास करेंगे तो उसके बाद ये कैडर में भी आपको जॉब मिलता है, जिसके तहत आप कहाँ कहाँ पर जॉब करेंगे? दिल्ली में जॉब करेंगे, अंडमान निकोबार में, लक्षद्वीप, दमनदीप, दादर नागर हवेली और इन सब जगहों पर जब आप काम करेंगे तो किस कैडर के आप अधिकारी होंगे? आप दानिश्क कैडर के कैडर के अधिकारी होंगे। शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है, जैसे बिहार कैडर का अधिकारी होता है ना, उसी प्रकार से यूपी कैडर और दानिश कैडर होता है। दानिश कैडर मुख्य मुख्य रूप से क्या है? केंद्र शासित प्रदेश जो हमारे आते हैं उसके बारे में बात की जाती है। ये चीज़ ध्यान रहेगा, ये नहीं पूछेगा, ये शॉर्ट फॉर्म है और कुछ भी नहीं है, इसको लेकर ज़्यादा टेंशन मत लीजिएगा। कैडर के ग्रुप ए अधिकारी, ग्रुप ए अधिकारी कौन होते हैं भाई? आईएएस अधिकारी होते हैं और आईएएस होते हैं, पुलिस नहीं, पुलिस में नहीं जाना क्योंकि पुलिस किसका विषय है? दिल्ली में गृह मंत्रालय का विषय है, केंद्र सरकार उसको नहीं टच करेगा। आईआरएस अधिकारी होते हैं और भी बहुत सारे अधिकारी होते हैं। ग्रुप ए जो यूपीएससी पास करके जाते हैं या स्टेट कैडर से उनका सेवा ट्रांसफ़र किया जाता है आईएएस वगैरह में, तो वो अधिकारियों की बात हो रही है यहाँ पर। इस चीज़ का ध्यान रहेगा, ग्रुप ए अधिकारियों की बात हो रही है यहाँ पर। अधिकारियों को लेकर ये लोग लड़ रहे हैं। तबादले और उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए राष्ट्रीय राजधानी लोक सेवा प्राधिकरण गठित किया जाएगा। राष्ट्रीय राजधानी लोक सेवा प्राधिकरण नामक एक बॉडी भी गठित कर दी है केंद्र सरकार ने। अब बॉडी गठित की है तो इसके कुछ सदस्य होंगे। अब उन सदस्यों को देखते हैं कौन कौन होते हैं। राष्ट्रीय राजधानी लोक सेवा प्राधिकरण, राष्ट्रीय राजधानी लोक सेवा प्राधिकरण के सदस्य निम्न में से कौन कौन होते हैं, अब इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। प्राधिकरण में तीन सदस्य होंगे और फैसला बहुमत से लिया जाएगा। और इस प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन होंगे? तो दिल्ली के सीएम होंगे। प्राधिकरण में दिल्ली के मुख्यमंत्री, दिल्ली के मुख्य सचिव, दिल्ली के गृह प्रधान सचिव होंगे। ये तीन अधिकार, तीन लोग मिलकर फैसला लेंगे कि किस अधिकारी को कहाँ पोस्टिंग करना है, किसको कहाँ डालना है। लेकिन ये अपना सुझाव किसको भेजेंगे? राज्यपाल को। और अंतिम फैसला कौन लेगा? दिल्ली का उपराज्यपाल। उपराज्यपाल क्यों कहते हैं दिल्ली के राज्यपाल को, ये मैं समझा चुका हूँ पिछले लेक्चर में आपको। ओके, और इससे जुड़ा हुआ फैसला कौन लेगा? तो यहाँ पर देखिए, प्राधिकरण के सभी ग्रुप ए दानिश अधिकारियों के तबादले, नियुक्ति से जुड़े फैसले लेने का हक तो होगा ही, लेकिन आखिरी मोहर उपराज्यपाल की होगी।
आखिरी मुहर किसकी होगी? उपराज्यपाल की होगी। ये फैसला बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि अध्यादेश हर समय नहीं लाया जाता है और संशोधन करने के लिए भी ये लोग कोशिश करेंगे। अभी तो रुकिए, अभी बहुत विवाद होगा इस चीज़ को लेकर। ओके, तो इसका ध्यान रखिएगा। और ये यूनिक टाइप का फैसला है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को इससे पहले सरकार ने पता है कब पलटा था? 2018 में याद कीजिए, जब S C S T act के तहत सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि इस पर तुरंत गिरफ्तारी नहीं होगी, तो बहुत ज़्यादा देश विवाद हुआ था, बहुत सारे लोगों ने प्रदर्शन किया था, रेल का तोड़ फोड़ कर दिया था एस सी एस टी वर्ग के लोगों ने। तो उसके बाद केंद्र सरकार ने क्या किया था, संसद में एक्ट लाकर इसको पलट दिया था, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को पलट दिया था। तो उसके बाद आज ही हो रहा है ये चीज़, तो ये आपको पता होना चाहिए। यदि यानी अगर उपराज्यपाल को प्राधिकरण का लिया फैसला ठीक नहीं लगा तो उसे बदलाव के लिए वापस लौटा सकते हैं। फिर भी अगर मतभेद जारी रहा तो अंतिम फैसला कौन लेंगे? उपराज्यपाल ही लेंगे। ये चीज़ पूरा क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई डाउट इस टॉपिक में नहीं रहा होगा। अगले टॉपिक पर हम लोग चलते हैं। कल मैंने बताया था कि क्वाड की बैठक जो पहले सिडनी में होने वाली थी उसको कहाँ पर ट्रांसफ़र कर दिया गया है? उसको ट्रांसफ़र कर दिया गया ऑस्ट्रेलिया से जापान के हिरोशिमा में ही। भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान के संगठन क्वाड के शीर्ष नेताओं ने कहा कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में शांति व स्थिरता को लेकर पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। इस क्षेत्र में किसी तरफ से मनमाने तरीके से बदलाव करने के किसी प्रयास का कड़ाई से विरोध करेंगे। इन लोगों ने क्या बोला है कि रूल बेस हमें भारत दुनिया चाहिए भाई, ऐसा नहीं होना चाहिए दक्षिण पूर्व पूरा का पूरा दक्षिण चीन सागर मेरा ही है, जहाँ मैं चाहूँ वहाँ मैं जो मर्जी वो कर लूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए, रूल बेस्ड होना चाहिए। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। लेकिन साफ तौर पर इशारा उसी तरफ था, चीन की तरफ। चारों देशों ने आतंकवादी हमलों के साजिशकर्ताओं के खिलाफ साझा कार्रवाई को लेकर प्रतिबद्धता जाहिर की है। प्रधानमंत्री मोदी, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन, जापान के फूमियो किशिदा और ऑस्ट्रेलिया के पीएम एंथनी एल्बनीज ने यह बैठक आपातकाल की स्थिति में बुलाई है। और और आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि 2024 में क्वाड का बैठक कहाँ पर हो सकता है? अपने भारत में आयोजित किया जा सकता है क्वाड की बैठक। देखिए यहाँ पर क्या लिखा, 2024 में क्वाड शिखर सम्मेलन मई के बाद ही होगा। मोदी ने कहा कि क्वाड समूह की सफलता व सुरक्षा के हिंद प्रशांत क्षेत्रों के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए महत्वपूर्ण है। और क्वाड की अगली बैठक कहाँ पर हो सकती है? अपने भारत में हो सकती है। 2024 में कहाँ पर हो सकती है क्वाड की बैठक? भारत में हो सकती है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बाकी क्वाड के बारे में मैं सब कुछ बता चुका हूँ कि हम लोग क्यों साथ में काम करते हैं क्यों नहीं, ये सब कुछ हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अगला न्यूज़ जो है वो भी इसी से संबंधित है कि हमारे प्रधानमंत्री वहाँ पर क्या बोला कि अंतर्राष्ट्रीय कानून के आधार पर हो समुद्री विवादों का समाधान। आप इसमें कुछ टर्मिनोलॉजी को ध्यान में रखिएगा, जैसे दक्षिणी चीन सागर, दक्षिणी चीन सागर जो है इससे किसकी किसकी सीमा लगती है ये हम अगले वीडियो में करेंगे। और आपको क्या करना है, आपको अगर पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। दूसरा क्या है, वैसे शॉर्ट वीडियो मैंने बताया था कि दक्षिणी चीन सागर से किस किस देश की सीमा लगती है। अगला क्या है, अगला है कि जो nine dash line, nine dash line ये क्या है? ये दक्षिणी चीन सागर में चीन के द्वारा एक काल्पनिक रेखा खींची गई है कि ये जो नौ डैश लाइन है ये पूरा पूरा क्षेत्र हमारा है।
तो नाइन डैश लाइन बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में चर्चा में रहता है। किससे संबंधित है? तो दक्षिणी चीन सागर से संबंधित है ये नाइन डैश लाइन। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अलग अलग आर्टिफिशियल द्वीप यहाँ पर बनाए जा रहे हैं, जिसके बारे में हम लोग अगले लेक्चर में डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि जी सेवन में दक्षिणी चीन सागर की चर्चा बहुत ही ज़्यादा हो रही है और हमारे प्रधानमंत्री भी जा रहे हैं। जैसे आइलैंड को जोड़कर आइलैंड को जोड़कर एक रणनीति बना रही है भारत और अमेरिका जैसे देश किसके खिलाफ बना रहे हैं? तो चीन के खिलाफ बना रहे हैं। कौन से आइलैंड को जोड़ना है? तो प्रशांत महासागर, हिंद और प्रशांत के जो देश हैं इसमें जो बहुत सारे आइलैंड हैं, इंडोनेशिया से लेकर पापुआ न्यू गिनी तक, जापान से लेकर फिलीपींस तक, इन सबको अगर आप जोड़ेंगे तो आप देखेंगे कि चीन के चारों तरफ एक घेरा बनाने की कोशिश की जा रही है। तो ये भी नीति किसके खिलाफ अपनाई जा रही है? चीन के खिलाफ अपनाई जा रही है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगले न्यूज़ पर चलते हैं हम लोग, वो अपने पीटी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या है? उत्तराखंड में तीन बड़ी परियोजनाओं के धरातल पर उतरने की कवायद तेज हो गई है। और क्या है, एशिया की अब तक के सबसे लंबी रोपवे परियोजना कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो ऋषिकेश आईएसबीटी से नीलकंठ मंदिर को लेकर बनाया जा रहा है। ऋषिकेश में बनाया जा रहा है, ऋषिकेश में बनाया जा रहा है। कहाँ पर? ऋषिकेश आईएसबीटी से नीलकंठ मंदिर तक रोपवे बनाया जाएगा, एशिया का अब तक का सबसे बड़ा। इसमें अपने लिए यही काम का चीज़ था और इसमें कुछ भी काम का अपने पास फैक्ट है नहीं कि इसमें से ऐसा कुछ है नहीं कि जो आपसे पूछेगा उत्तराखंड में डेवलपमेंट हो रहा है। बस ये ध्यान रखिएगा, रोपवे बनाया जा रहा है एशिया का सबसे बड़ा कहाँ पर? तो ऋषिकेश में बनाया जा रहा है ये। ओके, अगला क्या है? अगला न्यूज़ जो है ये जीआई टैग से संबंधित है। मेंस एग्जामिनेशन में आपसे क्या पूछ सकता है कि ये बताइए कि आप जो रोज़ न्यूज़पेपर में सुनते हैं जीआई टैग के बारे में, जीआई टैग मिलने से क्या फ़ायदा होता है, जीआई टैग के फ़ायदे क्या हैं, क्यों इसको भारत सरकार प्रमोट करने की कोशिश कर रही है, अलग अलग क्षेत्रों में जो जीआई टैग मिलता है इसके क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं, शॉर्ट में ही पूछा जाएगा, बताइए पॉइंट, सोच कर ज़रा लिखने की इसको कोशिश कीजिएगा कि जीआई टैग जब किसी को दिया जाता है तो कौन कौन से बेनिफिट होते हैं उसके। और आपको ये भी बताना है कि बिहार के कौन कौन से ऐसे उत्पाद हैं जिनको जीआई टैग दिया गया है। ध्यान रखिएगा, पीटी में मिलान करने को पूछ सकता है कि किस राज्य का कौन सा जीआई टैग है। तो यहाँ पर क्या है, कप होगा यूरोप का और भाप कांगड़ा की चाय का होगा। क्या है, यूरोपियन यूनियन ने दिया है जीआई टैग। व्यापक होगी, स्वीकार्यता होगी। भारत के इस प्रस्ताव को संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने 2019 में स्वीकार किया था। क्या है कि यूरोपियन यूनियन में जो कांगड़ा की चाय है ना, कांगड़ा की चाय को मिल चुका है जीआई टैग। यूरोपियन यूनियन ने भी जीआई टैग दे दिया है किसको, कांगड़ा की चाय को। यूरोपियन यूनियन जीआई टैग दे दिया है, मध्य अप्रैल से प्रभावी हो गया है। भारतीय जीआई टैग पहले से ही है, भारत में इसको जीआई टैग पहले से ही मिला था, यूरोपियन यूनियन ने भी इसको वेरीफाई कर दिया है। यह वही कांगड़ा चाय है जिसे लॉर्ड विलियम बेंटिक हिमाचल लाए थे। कौन लाया था? विलियम बेंटिक लाया था हिमाचल, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कुछ वर्ष पूर्व अमेरिका के तात्कालिक राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को भेंट भी किया था, जिसका योगदान भारत के चाय उत्पादन में केवल एक परसेंट है, लेकिन क्वालिटी इसकी इतनी ज़बरदस्त होती है ना। कांगड़ा कहाँ है भाई? हिमाचल प्रदेश में है कांगड़ा।
लेकिन क्वालिटी इतनी ज़बरदस्त होती है इसकी कि इसकी पहुंच बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, मांग बहुत ही ज़्यादा हो रहा है। रंगहीन होना अच्छा नहीं माना जाता है, किंतु कांगड़ा चाय का कोई रंग नहीं होता है। चाय का रंगहीन होना अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन इसका कोई रंग ही नहीं होता है। क्या है कि बस रूह तक उतरने वाली गंध होती है और फिर स्वाद होता है। विशेष रूप से कोरोना महामारी में कांगड़ा चाय का प्रयोग बढ़ गया था। अच्छी बात यह रही कि कोई श्रमिक अपने राज्य को नहीं लौटा, क्योंकि उनके पास चाय थी, उसके लिए छत्ता, काम रोटी वगैरह इन्होंने गिनाया है। मुख्य रूप से मैं आपसे क्या कह रहा हूँ कि कांगड़ा के चाय कहाँ का है, किस राज्य का है, तो हिमाचल प्रदेश का है। कौन लाया था? तो विलियम बेंटिक के द्वारा लाया गया था। ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। इसको यूरोपियन यूनियन ने भी वेरीफाई कर दिया। यूरोपियन यूनियन में इससे क्या होगा, एक्सपोर्ट बढ़ेगा हमारा, वहाँ के लोग और पसंद करेंगे तो एक्सपोर्ट बढ़ेगा हमारा। क्या क्या बेनिफिट हो सकते हैं, मैंने आपसे सवाल क्या पूछा है कि जीआई टैग देने के क्या क्या बेनिफिट हो सकते हैं, ये आपको लिखना है, पॉइंट लिखना है, दस पॉइंट लिखना है सोचकर। और देश के प्रमुख प्रमुख जो जीआई टैग दिए गए हैं इसको समय समय पर एक बार का देखते रहिए रहना चाहिए, क्योंकि मिलान करने के लिए आपसे पीसीएस में फेवरेट सवाल होते हैं जीआई टैग वगैरह, तो वहाँ पर दे सकता है आपसे। ओके, बस यही है, और तो इसमें कुछ था नहीं। क्या बोला इन्होंने, कांगड़ा चाय की सुगंध के पीछे यहाँ की वनस्पति है, यहाँ कीट नगण्य मात्रा में होते हैं। यूरोपियन यूनियन का जीआई टैग मिलना बड़ी सफलता है। वर्ष के अंत पता चल जाएगा कांगड़ा चाय का बाजार कितना बड़ा है। बेशक अब लोग कांगड़ा चाय का प्रयोग पहले से अधिक करते हैं, पर यह उपभोग और बढ़े तो कांगड़ा चाय देश भर में छा सकती है, उत्पादक प्रोत्साहित हो सकता है वगैरह वगैरह। और जो दार्जिलिंग टी है इसको पहले ही जीआई टैग मिल चुका है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगले सवाल पर चलते हैं, अगले टॉपिक पर चलते हैं। अगला न्यूज़ क्या है? अगला न्यूज़ है कि पाँच वर्षों में आ, सरकारी बैंकों की थोड़ी सी कहानी बदली है। बदली है का मतलब क्या है, इनका जो बैलेंस शीट है ना वो थोड़ा सा सुधार हुआ है उसमें, और इनकी जो एनपीए है उसमें थोड़ी सी कमी आई है। एनपीए क्या होता है बैंकों में? नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। सबसे पहले बैंक का एसेट क्या होता है? बैंक का एसेट क्या होता है? एसेट का मतलब क्या होता है? वो जिससे कमाई करते हैं। एसेट क्या होता है? जो आपको बैंक ऋण देती है ना, उससे जो कमाती है, तो यानी कि जो आपको ऋण दे रही है बैंक, वही उसका मुख्य रूप से पूंजी है, वही उसी से उसका कमाई होता है। लोगों को ऋण देती है, कंपनियों को ऋण देती है, उससे जो ब्याज आता है ना, उसी से बैंक अपना कमाई करती है। इस चीज़ का पहले ध्यान रखिएगा। आप जो बैंक में जमा करके आते हैं पैसा, वो क्या है बैंक की? वो बैंक की देयता बनती है, लाइबिलिटी है वो बैंक की। आपका पैसा आपको वापस करना वो बैंक की लाइबिलिटी होती है। और जो आप ऋण लेते हैं वो बैंक का मुख्य रूप से कैपिटल होता है, पूंजी वही होता है दरअसल में। ये चीज़ ध्यान में रहेगा। एनपीए क्या होता है? नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। ऐसे ऋण जो बैंक ने किसी भी व्यक्ति को दिया था या किसी को भी दिया था, मान लो ए व्यक्ति को दिया था, नब्बे दिन तक इस व्यक्ति ने ना तो उस पर ब्याज चुकाया ना उसका मूलधन चुकाया, तो नब्बे दिन के बाद वो एनपीए हो जाता है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। इससे बैंक को कोई लाभ नहीं हो पा रहा, उल्टा नुकसान हो जाता है।
ये चीज़ समझ में आ गया। तो एनपीए अगर बढ़ जाएगा, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बन जाएगा, लोग ऋण ले लेकर लौटाएंगे नहीं, तो बैंक की कमाई कहाँ से होगी? बैंक की कमाई तो रुक जाएगी। तो इसकी समस्या बड़ी गंभीर देखी जा रही थी पिछले कुछ वर्षों से। तो आपने सुना होगा कि केंद्र सरकार ने बैंकों का पुनर्वित्तकरण किया है, पचहत्तर हज़ार करोड़ दिए थे कुछ साल पहले मिशन इंद्रधनुष बनाकर अलग अलग बैंकों को। बहुत सारे बैंकों को मर्ज कर रही है केंद्र सरकार। क्या होता है मर्ज करने से? एक बैंक के पास सौ रुपया है, एक बैंक के पास दो सौ पचास रुपया है, दोनों बैंक अलग अलग काम कर रहे हैं, तो दोनों बैंक ये सौ रुपये तक का ही खर्चा कर सकता है, ये दो सौ पचास रुपये तक का ही खर्चा कर सकता है, लेकिन दोनों को हमने जोड़ दिया तो अब कितना हो जाएगा? तीन सौ पचास रुपये का इन बैंक के पास संपत्ति हो जाएगी। तो अब तीन सौ पचास रुपये लगाकर तो एक इकट्ठे लगाकर थोड़ा सा ज़्यादा थोड़ा फ़ायदा कमा सकते हैं। तो ये क्या मैं बता रहा हूँ, इसीलिए बैंकों को मर्ज किया जा रहा है। जब हम दुनिया की पाँचवीं सबसे बड़ी इकॉनमी बनने जा रहे हैं तो एसबीआई को छोड़कर दुनिया में हमारी जो बैंकों में रैंकिंग है वो बहुत ही ख़राब रहती है। एक एसबीआई है जो दुनिया के हंड्रेड दो सौ बैंकों में आ पाती है, बाकी कोई भी बैंकिंग उस हद तक नहीं पहुंच पाती है, क्यों? क्योंकि हमारे बैंक कमज़ोर रहे हैं हमेशा से। लेकिन पिछले कुछ सालों में उनकी स्थिति सुधरी है, एनपीए कम हुआ है जैसा ये बता रहे हैं महाशय, और उनको लाभ भी थोड़ा सा अधिक हो रहा है धीरे धीरे। एसबीआई को वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में कुल पचास हज़ार और दो सौ बत्तीस दशमलव चार पाँच करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ कमाकर देश का पहला ऐसा बैंक बन गया जिसने पचास हज़ार करोड़ रुपए से अधिक की लाभ सीमा पार कर ली है। एसबीआई पता ही है, पब्लिक सेक्टर की सबसे बड़ी बैंक है। ये चीज़ तो क्लियर हो गया होगा। आपसे सवाल क्या पूछेगा? आपसे सवाल ये पूछा जा सकता है कि पांचवीं बड़ी इकॉनमी के पास छोटे बैंकों का होना कितना ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। ये आपको ये भी पूछ सकता है कि ऐसा क्या कारण है, क्या कारण है कि अमेरिका और चीन के बैंक हमारे बैंक से अच्छे रूप से प्रदर्शन कर पाते हैं। ये सवाल पूछ सकता है। या तो ये पूछ सकता है कि देश की इकॉनमी में बैंकों का योगदान बताइए, ये पूछ सकता है। या तो ये पूछ सकता है आपसे कि हमारे इकॉनमी में बैंकों के समक्ष कौन-कौन सी चुनौतियां हैं, हमारे बैंक क्यों नहीं उतने अच्छे से परफॉर्म कर पा रहे हैं। आपसे ये भी पूछ सकता है कि इन चुनौतियों का समाधान क्या-क्या हो सकता है। ये सब सवाल मेंस एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। तो दरअसल हमें इसमें किस बैंक ने कितना मुनाफा कमाया वो तो हमें नहीं समझना है। मुख्य रूप से बैंक की लाइबिलिटी क्या होती है वो आप समझ गए होंगे। आप जो बैंक का पैसा जमा करते हैं वो बैंक की लाइबिलिटी होती है, उसको उसे संभाल कर रखना पड़ता है, लाइबिलिटी होती है। और आपको जो ऋण देती है वो क्या होता है? बैंक का कैपिटल होता है, पूंजी होती है बैंक की। वो बैंक की कमाई उसी से होती है जो आपको वो ऋण देती है। बार बार मैं ये पूछ और बोल रहा हूँ क्यों? 2019 का पेपर उठाकर देखिए यूपीएससी पीटी का, उसमें यही सवाल था कि निम्न से कौन सा बैंक की पूंजी होती है। बैंक की पूंजी कौन सी होती है? जो आपको ऋण देती है वही बैंक की पूंजी होती है। ये इतना आसान सवाल आपको लग रहा होगा, लेकिन एग्जामिनेशन बहुत सारे लोगों ने इसको गलती किया था। ओके, अगले न्यूज़ पर चलते हो हम लोग। अगला न्यूज़ तो अब है ही नहीं, इतना ही तक था, अब अगला न्यूज़ तो नहीं है, उसके बाद ये सब है। ओके, Video Lecture कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। Video को शेयर कर दीजिएगा जहाँ भी संभव हो सके, जहाँ भी संभव हो सके शेयर ज़रूर कीजिएगा। लाइक कीजिए Video को, कोई कमी है तो कमेंट करके बताइए, मैं उसमें सुधार कर दूंगा। Thank you so much आप सभी का।